Rose
दोस्तों, इस तस्वीर को अब तक तो आप पहचान ही चुके होंगे, जो ली गई है आपकी एनसीईआरटी की कक्षा दूसरी की पुस्तक गणित का जादू के पाठ बारह से। इस तस्वीर में जो औरत है, वो मोती बेचती है और वो दस दस मोतियों की माला बनाकर भी बेचती है और खुले मोती भी बेचती है। तो सब बच्चों ने जो मोती खरीदे, वो सब इस तालिका में दर्ज कर लिए गए। तो आइए अब हम देखते हैं कि आखिर सोनू ने कितने मोती खरीदे। सोनू ने तो पैंतीस मोती खरीदे हैं, यानी उसने तीन मालाएँ ली और पाँच खुले मोती। वहीं आरिफ ने कितने मोती लिए? आरिफ ने लिए हैं कुल मिलाकर चौबीस मोती। तो क्या आप यह देखकर बता सकते हैं कि आरिफ के मोती ज़्यादा थे या सोनू के? साफ़ साफ़ दिख रहा है कि सोनू के मोती आरिफ से ज़्यादा थे। उसके पास खुले मोती भी ज़्यादा थे, पाँच और बंधे मोती यानी कि दस मोतियों की मालाएँ भी जो थी वो ज़्यादा थी। कितनी? तीन मालाएँ सोनू के पास थी और आरिफ के पास केवल दो मालाएँ। अब जरा यह पता लगाने की कोशिश करते हैं कि सोनू के पास आरिफ से कितने ज़्यादा मोती हैं। How many more beads does Sonu have than Arif? चलिए जानने की कोशिश करते हैं। तो हम क्या करेंगे कि हम यहाँ हमने लिख लिया सोनू के पास जितने मोती हैं, तीन मालाएँ हैं उसके पास और खुले मोती हैं पाँच, यानी तीन दहाई, तीन दस दस की मालाएँ और पाँच खुले मोती यानी पाँच इकाई। वहीं आरिफ के पास हैं दो दहाई और चार इकाई। इसे हम ऐसे भी लिख सकते हैं। इस तरफ़ अगर हम देखें तो कुल मिला के जितनी मालाएँ जो हैं आरिफ और सोनू के पास है, उसे हमने यहाँ लिख दिया। आरिफ के पास कितनी माला है? दो तो वो नीचे की तरफ़ है और सोनू के पास है तीन माला तो वो ऊपर की तरफ़ है। ऊपर वाली हमने ज़्यादा वाली जो है वो ऊपर लिखी और इस तरफ़ हमने खुले मोती की संख्या लिखी। खुले मोती सोनू के पास है पाँच और आरिफ के पास है चार। अगर हमें पता लगाना है कि कितने मोती ज़्यादा हैं तो अगर हम ज़्यादा वाली संख्या में से कम वाली संख्या को निकाल दें तो हमें पता लग जाएगा बचे हुए जो मोती होंगे वही उतने ही मोती ज़्यादा होंगे। तो यहाँ पर हम घटा कर सकते हैं और यह है घटा का निशान, यानी माइनस का साइन। जब हम किसी चीज़ में से किसी चीज़ को निकालते हैं तो वहाँ वो चीज़ कम होती है। तो हम यहाँ पर बड़ी संख्या से छोटी संख्या को निकालेंगे तो हमें पता लग जाएगा बची हुई संख्या जो है वो कितनी है और उतने मोती जो हैं वो सोनू के पास ज़्यादा होंगे। तो चलिए जानने की कोशिश करते हैं। सबसे पहले हम इकाई देखेंगे, यानी खुले हुए मोती।
अब जरा यहाँ देखिए, यहाँ पर जो खुले हुए मोती हैं, सोनू के पास है पाँच और आरिफ के पास है चार। तो हम एक एक करके आरिफ का एक मोती जब काटेंगे तो ऊपर से सोनू का एक मोती उतना ही निकाल लेंगे। तो उस हिसाब से हम सोनू के खुले मोतियों से ठीक उतने मोती निकाल लेंगे जितने आरिफ के पास है और बचेंगे उतने खुले मोती जो सोनू के पास एक्स्ट्रा है, यानी ज़्यादा है। तो मैंने आरिफ के पास से एक मोती निकाला तो ऊपर सोनू के पास भी एक मोती कट गया। फिर यह दूसरा, तीसरा, चौथा। अब आरिफ के चारों मोती खत्म हो चुके हैं, लेकिन सोनू के पास अभी भी एक मोती बचा है। अब जरा यहाँ देखिए, अगर हम यहाँ भी देखें तो पाँच में से अगर हम चार हटा देंगे तो भी कितना बचेगा? एक। तो कितना एक्स्ट्रा मोती जो है वो सोनू के पास है खुला हुआ, वो है एक। तो हमने यहाँ एक लिख दिया। अब हम देखेंगे कि जो मालाएँ हैं, यानी दहाई है मतलब मालाओं की जो संख्या है, वो किसके पास कितनी ज़्यादा है। जरा देखिए, यहाँ पर अगर हम दोनों गोले देखें तो यहाँ पर मालाएँ मौजूद हैं। अगर हम जितनी मालाएँ आरिफ के पास है, उतनी माला सोनू के पास से हटा दें और बची हुई जो माला होगी, वो उसके पास ज़्यादा होगी। तो चलिए गिनने की कोशिश करते हैं। तो हमने आरिफ की एक माला हटाई तो सोनू की भी एक माला हटाई, यह गई दूसरी माला। आरिफ की तो दोनों मालाएँ खत्म हो गई, लेकिन सोनू के पास अभी भी एक माला जो है वो बची है, तो वो है उसके पास ज़्यादा। अगर हम यहाँ देखें तो तीन माला में से अगर हम दो मालाएँ हटा दें तो भी कितना बचेगा? तो भी बचेगा एक। तो हम यहाँ लिख देंगे एक। तो हमें पता लग चुका है कि कितनी मालाएँ जो हैं वो सोनू के पास ज़्यादा है आरिफ से, एक, और कितने खुले मोती ज़्यादा है वो भी एक। तो एक दहाई और एक इकाई जो कि बना ग्यारह। तो सोनू के पास ग्यारह मोती ज़्यादा है किससे? आरिफ से। अब देखिए, आरिफ के पास चौबीस मोती हैं और रजिया के पास है बारह। तो यहाँ किसके पास ज़्यादा मोती हुए? यहाँ तो आरिफ के पास ज़्यादा मोती हुए और रजिया के पास कम। अब आपको पता लगाना है कि आरिफ के पास रजिया से कितने ज़्यादा मोती हैं।